हेलो एवरीवन, welcome करती हूँ मैं आप सभी का अपने चैनल labboos food पर। आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ suji ka dhokla, जो कि इंस्टेंट बनता है और आसानी के साथ बनने वाला ढोकला है। बहुत ही नरम, मुलायम, सॉफ्ट और जालीदार ये ढोकला बनकर तैयार होता है। आपने इससे पहले कभी भी ढोकला नहीं बनाया है तो भी आप आसानी के साथ इसे परफेक्ट ढोकला जो है बनाकर तैयार कर लेंगी। बहुत ज़्यादा नरम मुलायम होता है ये और इसे आप नाश्ते में बना सकते हैं, आप बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, बहुत मज़े के लगते हैं। तो आइए ये मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया एक बॉल और उसमें डालते हैं दही। तो मैंने खट्टी वाली दही ली है, आधा कप दही डाल दिया मैंने और उसमें आधा कप पानी डाल देते हैं। और अब इसे अच्छी तरीके से हमें फेंटना है, तो अच्छी तरीके से इसे मिला लेते हैं। तो इसे मैंने अच्छी तरीके से फेंट लिया है और ये हमारा एक छाछ जैसा बनकर तैयार हो गया है। अब उसमें डाल देते हैं नमक। तो यहाँ आधा टीस्पून मैंने नमक डाल दिया है। तीन हरी मिर्ची जिसे मैंने कूट लिया है वो मैंने डाल दिया है। आधा इंच का अदरक का टुकड़ा है जिसे मैंने बारीकी से ग्रेट कर लिया है, ये मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अब इन सारी चीज़ों को भी अच्छी तरीके से हमें इसमें मिला लेना है। और अब मैंने लिया यहाँ पर सूजी। तो यहाँ पर एक कप सूजी लिया हुआ है मैंने, ये बारीक वाली सूजी है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो आप उसे मिक्सी में डालकर थोड़ा सा दरदरा पीस लें और ये हमें इसमें ऐड कर देना है और उसके बाद इसे अच्छी तरीके से हमें मिला लेना है। तो इसे अच्छी तरीके से मिला लें और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, ये अभी थोड़ा सा गाढ़ा है तो इसमें हमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर देना है। बस मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी और ऐड किया और अच्छी तरीके से इसे हमें मिला लेना है। ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, मीडियम सा बैटर हमें बनाना है। तो अब इसे रख देते हैं दस मिनट के लिए। तो यहाँ पर दस मिनट के लिए मैंने इसे कवर करके रख दिया था और ये हमारा सूजी जो है वो अच्छी तरीके से फूल चुकी है। तो अब हम उसमें डाल देते हैं तेल। तो यहाँ पर मैंने मूंगफली का तेल डाला है, आप रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं। तो टू टेबल स्पून जो है इसमें मैंने तेल डाल दिया और अब इसे अच्छी तरीके से तेल को भी जो है इस बैटर में हमें मिला लेना है। तो यहाँ पर हमने मिला लिया और आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बस बिल्कुल इस तरीके से होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए। और अब हम इसमें डाल देते हैं, यहाँ पर मैंने इनो ले लिया है, तो लेमन वाला फ्रूट सॉल्ट इनो जो है वो मैंने लिया हुआ है और ये पूरा पैकेट हमें इसमें ऐड कर देना है। तो यहाँ पर मैंने पूरा पैकेट डाल दिया है। अब इसे इसमें मिला लेना है। तो इसे अच्छी तरीके से हमें मिला लेना है ताकि इनो जो है वो पूरे बैटर में अच्छे से मिल जाए, कहीं पर कम ज़्यादा ना हो। अगर अच्छे से मिला होगा तो हमारा ढोकला जो है बहुत अच्छा तैयार होगा। तो इसे अच्छी तरीके से मैंने मिला लिया है। अब लिया मैंने यहाँ पर एक केक टिन ले लिया है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं जो इस तरह से फ्लैट हो और इसमें हमें ये बैटर डाल देना है। तो सारा बैटर मैंने यहाँ पर डाल दिया है।
और अब एक कढ़ाई लिया मैंने, उसमें मैंने डाल दिया एक स्टैंड और उसमें मैंने दो ग्लास पानी ऐड कर दिया। अब उसके ऊपर ही हमें अपना ये बैटर डाल देना है और उसके ऊपर हमें ये लीड लगा देनी है और इसे 20 मिनट के लिए इस तरह से कवर करके मैंने फुल फ्लेम पर ही इसे पका लिया है। तो 20 मिनट हो चुके हैं, तो आइए इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारा बनकर तैयार है। मैंने अगर इसे फोक से देखिए चेक किया तो बैटर जो है वो चमचे में नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब है कि अच्छी तरीके से हमारा पक चुका है। तो अब इसे निकाल लेते हैं और इसे निकाल कर मैंने ठंडा कर लिया है। और अब इसे किसी भी चाकू की मदद से या चमचे की मदद से इसका कॉर्नर में इस तरह से घुमा लें तो ये आसानी के साथ निकल जाते हैं। तो एक प्लेट लिया मैंने और उसके मदद से मैंने यहाँ पर इसे निकाल लिया है। तो इसे थोड़ा सा टैप करके इसे उठा लें। तो ये देखिए बहुत आसानी के साथ जो है ये निकल गया और हमारा बहुत मज़े का dhokla बनकर तैयार है। तो अब इसका लिए एक तड़का तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया एक तड़का पेन और उसमें डालते हैं तेल। तो यहाँ से चार टेबल स्पून तक तेल जो है मैं इसमें ऐड कर दूँगी और तेल को गर्म होने देना है। तेल गर्म हो चुका है तो आधा टी स्पून इसमें डाल देते हैं सरसों और आधा टी स्पून सफ़ेद वाला तेल। और मैंने यहाँ आठ दस जो है वो कड़ी के पत्ते डाल दिए हैं और दो मैंने हरी मिर्ची ले ली है जिसे मैंने बीच में से चीरा लगाकर वो भी डाल दिया है। अब तड़कों का कलर जो है इतना आ जाए, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होना चाहिए, बस इतना लाइट हो इस तरीके से। तो अब इसका फ्लेम जो है ऑफ कर देते हैं और तड़कों को जो है इस ढोकले के ऊपर डाल देते हैं। बहुत मज़े का ये dhokla बना था, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्पंजी था, बहुत मज़े का लगता है। तो बस मैंने यहाँ पर जो है ये तड़कों को यहाँ पर ऐड कर दिया है और अब इसे कट कर लेते हैं। तो आप इसे जिस शेप में भी चाहें आप उसे कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसे स्क्वायर शेप में काट लूँगी। और अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को लाइक कर दें। तो यहाँ पर dhokla हमारा कट हो चुका है और ये बहुत, मैं आपको ये दिखाऊं तो आप ये देखिए कि ये कितने नरम मुलायम और स्पंजी ढोकले हमारा बनकर तैयार हुआ है। इसकी जालियाँ इसमें बहुत अच्छी तरीके से बनी हुई हैं। तो आप इसे अपनी पसंद के किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। नारियल की चटनी हो, मूंगफली की चटनी हो या ग्रीन चटनी हो, जो भी आपको पसंद हो आप उसके साथ इसे सर्व कीजिए। मैंने इसे टमाटर और मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया, बहुत मज़े का लगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें और मेरी वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.